असलाम आलेकुम दोस्त गुड मॉर्णिंग देखिए मैं कल आजम गट गई थी तो वहां से मैंने कुछ प्लांट पर्चेस किये हैं कुछ पदे खरीद के लाई हूं बहुत पर्फिक्ट ट्रेट में मिल गया है यहां हम्लुकी नर्चरी से काफी हद तक सस्ती वो नर्चरी ह है कि सारे प्लांट्स मुझे बहुत ही सस्ती कीमत पर मिले हैं बहुत पर्फिक्ट रेट पर यह देखिए क्रोटन है यह 50 रुपीज का यह कोलियस 30 रुपीज का इस्ट्रोबेरी 50 रुपीज जेट प्लान 30 रुपीज तुलसी यह 25 रुपीज पिंक रुपीज यह 50 रुपीज यह 30 रुपीज है 150 यह मैरी गोल्ड है साथ 25 रुपीज के यह 30 रुपीज यह लिदाओदी है यह भी 30 रुपीज का यह देशी उलाव देखिए यही इतने सारे मेरे प्लांट्स है और बहुत ही बहुत कम रेक में मिल गये हैं और यह पीस ले ली है यह तो भूल रहा थे विचारा सबसे इच्छा जो सबसे यह जीजी प्लांट है यह मुझे 150 का मिला है विद पॉट इसका पॉट बहुत हुप्सूरत है इसकी सफाई कर दूंगी तो बहुत अच्छा निखर के आएगा बहुत नन्ना सब प्लांट है यह तो आज मैं इन सब को रिपोर्ट करूंगी लेकिन इन में तीन पॉदे ऐसे हैं जो मैं किसी और को दे दूंगी यह तुलसी सामने वाली को और यह मैरी गोल्ड यह मैरी गोल्ड और यह यह तीनों मेरी फ्रेंड्स कहा जाएंगे उसे पसंद आ गये हैं और वाकी सब मेरे हैं यह भी उसे पसंद था लेकिन यह मैं नहीं दूंगी यह मुझे बहुत जादा पसंद है बरून क्रिसैंतिमा मैरून गुल्डाओ दीद देखिए फ्रेंस आज की मेरी यह और मैं आपको दिखाओं कुछ लोग कहते हैं कि नर्सरी से लाने के बाद फ्लावर्स की कलर वैसे नहीं होते ना वो साइज होता है देखिए मेरे यहां जब से मैं लाई हूं तब सी चौथा फूल है ना इसका साइज छोटा हुआ ना इसका कलर डिफ्रेंस हुआ यह सिब कहने की बाते हैं इंसान को अगर पौदे लगाना नहीं आता तो नर्सरी वालों की शिकायत ना किया करें उनका विजनेस है वो दोखा दड़ी करेंगी तो काम कैसे चले ना वो भी मानदार होते दुनिया में हर कोई बेइमान नहीं होता है मेरे हां सारे फ्लावर्स देखि कि सब अच्छे खिलते हैं सब यह अलग बात है कि मैं धंग से केयर नहीं कर पाती और कुछ तो बंदर खराब कर देते हैं इस वक्त ठड़ बहुत जादा पढ़नी है यह देखिए कोई प्लांस मेरा खराब नहीं मिलेगा हां थोड़ा सा इस वक्त केयर करने में थोड़ा स हुए है जाय देखिए ही कैक्टस का है फर्ववीया मेली देखिए बंदर आके तोड़ देता है फिर भी विचारा मुस्कुरा रहा है कि सारे देखिए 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 यह मेरा लेमन यलो मनी प्लांट कि टूनिया स्वीट पोटेटो वाइन बिगोनिया इस्पाइडर प्लांट एंड इस्ट्रिंग बनाना देखिए बंदर तोड की टुकडा टुकडा कर दिया है क्या करें जानवर हैं विचारे सब भूके रहते हैं कहां जाएं यह देखिए मेरी गोवी कावली फ्लावर मैंने आपको सारे प्लांट्स अपने दिखा दिये अब मुझे इजाज़त दीजी मैं इने रिपोर्ट करूंगी जिनको मैं कल पर्चिस कर दिलाएं उनने नए महमान को इनकी जगा शिफ्ट करूंगी चलिए द्वाओं में याद रखिएगा अगर पसंद आए तो मेरा वीडियो लाइक भी कर दिजीगा लेकिन मेरे एक रिक्वेस्ट है आप भी पौदे लगाएं अच्छा लगता है सुकून मिलता है चलिए ठीक अलाफिस